कितने स्टाफ तीन है यहाँ पे।
कितने स्टाफ लगे हुए हैं आप? अच्छा तीन स्टाफ हैं।
हाँ जी।
तो आ, क्या बच्चों को किस प्रकार से अभी कौन सा पीरियड चल रहा है?
अभी सेकंड पीरियड चल रहा है।
अभी आप दूसरे स्टाफ कहाँ हैं? नहीं नज़र आ रहे हैं।
हाँ दूसरे स्टाफ यहीं थोड़ा खाना खाने गए हुए हैं।
तो अभी तो सेकंड पीरियड चल रहा है लंच टाइम नहीं गए।
नहीं लंच टाइम नहीं गए। खाना यहाँ जल्दी होता है तो इसलिए जल्दी चले गए। वो लंच तक ख़त्म हो जाता है यहाँ खाना।
लंच तक खाना खत्म हो जाता है इसलिए खाना पहले खाना ज़रूरी होता है।
हाँ जी।
दोस्तों आज हम भारत और पाकिस्तान के अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर का आखिरी गाँव यानी कि भारत का ये आखिरी गाँव है और इसके बाद पाकिस्तान का बॉर्डर है। उस गाँव में है और उस गाँव में एक स्कूल में आए हैं और यहाँ पर जानने की कोशिश करेंगे कि स्कूल में शिक्षा व्यवस्था कैसी है। हम जैसे ही इस स्कूल में आए तो यहाँ के स्कूली बच्चों ने हमें पहचान लिया और सब बच्चे हमारे सामने आ गए। तो हम सोच रहे हैं कि यहाँ की शिक्षा व्यवस्था कैसी है, यहाँ पर बच्चों को क्या पढ़ाया जाता है, यहाँ टीचर्स की कमी है कि नहीं है, इसके अलावा बच्चों को कितना ज्ञान है, टीचर कितने हैं, आते हैं कि नहीं आते हैं, सारी की सारी बातें बताएँगे आपको। क्योंकि दावे ये किए जाते हैं कि हमारे प्रदेश में, हमारे देश में शिक्षा का जो स्तर है वो लगातार अच्छा होता जा रहा है और विशेषकर जो सीमावर्ती क्षेत्र हैं वहाँ पर शिक्षा को लेकर कई प्रकार के बजट आते हैं और सरकार भी कोशिशें करती है कि सीमावर्ती क्षेत्रों में हर प्रकार से उनको आगे कैसे लाया जाए। तो सीमावर्ती क्षेत्र की बात करें, बॉर्डर के आखिरी गांव की बात करें तो ये आखिरी गांव है बाड़मेर जिले का बीकेडी गांव है, बबूते की ढाणी। इस गांव के बाद पाकिस्तान की सीमा है और पाकिस्तान की सीमा जो यहाँ से शुरू होती है। तो ये स्कूल के अंदर हम पहुंचे हैं, राजकीय उच्च प्राथमिक यानी कि आठवीं क्लास तक ये स्कूल है। मेरे सहयोगी से कहूंगा कि अब हम स्कूल के अंदर जाएं और स्कूल के अंदर की सारी की सारी व्यवस्था इन बच्चों को दिखाएं। ये भाई साहब खड़े हैं, आप आप कौन है भैया?
सर मैं गांव का ही हूँ।
गांव के हैं आप?
हाँ सर।
अच्छा, किस लिए आए थे यहाँ?
हम तो यूँ मतलब अभी मैंने खुद ने थर्ड ग्रेड का एग्ज़ाम दिया है। स्टाफ साथियों से मिलने आया था मैं।
अच्छा, एग्जाम दिया है, स्टाफ साथियों से मिलने आए हैं। यहाँ एक मैडम बैठे हैं, यहाँ पढ़ाते हैं बच्चों को। बच्चों कैसे हैं आप? कैसे हैं? अच्छे हैं। अच्छा, मैडम से भी कुछ बातें करने की कोशिश करेंगे। मैडम क्या नाम है आपका?
कमला रानी।
कमला रानी जी, कहाँ से हैं आप?
भरतपुर से।
अच्छा, इस स्कूल में कब लगे हैं, कब आपकी ज्वाइनिंग है?
मेरी है बीस अप्रैल दो हज़ार अठारह की ज्वाइनिंग है।
2018 से हमारे बच्चों को पढ़ाते हैं भरतपुर से आकर के।
हाँ जी।
अच्छा, ये पाकिस्तान का आखिरी बॉर्डर, इसके बाद पाकिस्तान है, तो यहाँ दिक्कत रहने करने में नहीं होती?
हाँ जी। नहीं नहीं कोई दिक्कत नहीं है।
अच्छा।
यहाँ बी एस एफ वाले रहते हैं वैसे तो कोई दिक्कत है नहीं ऐसी बात है नहीं कोई।
अच्छा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। यहाँ के लोग कितना सपोर्ट करते हैं?
नहीं। नहीं बहुत अच्छे हैं यहाँ के लोग सब सपोर्ट करते हैं तभी तो हम इतने साल से यहाँ टिके हुए हैं।
अच्छा, पूरे परिवार के साथ यहीं रहते हैं?
हाँ जी यहीं रहते हैं परिवार के साथ।
अच्छा, आ, आ, बच्चे कितने के हैं स्कूल में?
इस बच्चे हैं स्कूल में वन सेवेंटी सिक्स।
176 हैं।
हाँ जी।
ये अभी अपन जो क्लास में, ये कौन सी क्लास है?
ये फ़र्स्ट से लेके फिफ्थ तक है।
एक ही रूम में, पहली से पांचवी।
हाँ जी, एक ही रूम। हाँ एक ही रूम में बिठा रखा है। आज फ़िलहाल थोड़ा यहाँ खाना पीना है तो बच्चे कम आए हैं इस वजह से।
खाना पीने में खाए गए हैं बच्चे।
हाँ।
तो एक से पांचवी तक के बच्चे इतने ही हैं क्या?
हाँ जी, आज इतने ही हैं।
फिर कितने स्टाफ लगे हुए हैं आप?
स्टाफ तीन है यहाँ पे।
अच्छा तीन स्टाफ हैं।
हाँ जी।
तो आ, क्या बच्चों को किस प्रकार से अभी कौन सा पीरियड चल रहा है?
अभी सेकंड पीरियड चल रहा है।
अभी आप दूसरे स्टाफ कहाँ हैं? नहीं नज़र आ रहे हैं।
हाँ दूसरे स्टाफ यहीं थोड़ा खाना खाने गए हुए हैं।
तो अभी तो सेकंड पीरियड चल रहा है लंच टाइम नहीं गए।
नहीं लंच टाइम नहीं गए। खाना यहाँ जल्दी होता है तो इसलिए जल्दी चले गए। वो लंच तक ख़त्म हो जाता है यहाँ खाना।
लंच तक खाना खत्म हो जाता है इसलिए खाना पहले खाना ज़रूरी होता है।
हाँ जी।
जाएँगे उनसे भी बात करने की कोशिश करेंगे। ये जो मैम से हमने पूछा तो उन्होंने बताया कि पहली से पाँचवीं तक के बच्चे हैं वो इसके अंदर ही बैठते हैं और बाकी सारे के सारे जो स्कूल के रूम हैं वो सारे के सारे बंद हैं। सवाल ये नहीं उठता कि टीचर क्यों नहीं है, पढ़ाया क्या जाता है, लेकिन इस शिक्षा प्रणाली को सुधार कैसे होगा ये अपने आप में एक बड़ा सवाल है। कहीं ना कहीं हमें ये लगता है कि शिक्षा प्रणाली में सुधार होना चाहिए। आप यकीन मानिए कि आठवीं तक की स्कूल है, एक सौ छिहत्तर बच्चों के नामांकन है, लेकिन पहली से पांचवी तक के बच्चे जो हैं वो आठ दस बच्चे एक रूम में थे, बाकी सारे के सारे रूम बंद हैं। तीन का स्टाफ है जिसमें से दो है नहीं, कहीं खाना है गांव में वहाँ खाना खाने गए हैं। एक अकेले मैडम है वो पढ़ा रहे हैं पहली से पांचवी तक के बच्चों को, और बच्चों को ये भी नहीं पता कि हमारा कौन सी क्लास चल रही है या कौन सा पीरियड चल रहा है। एक और रूम है, इसमें कुछ बच्चे बोल रहे हैं, हम इस इसके अंदर भी जाते हैं और देखने की कोशिश करते हैं। अब ये इसके अंदर तो कोई सर है नहीं, लेकिन बच्चे जरूर बैठे हैं। गुड मॉर्निंग, मॉर्निंग मॉर्निंग, बैठिए आप, बैठिए, सभी बैठ जाइए। अच्छा बेटा, ये कौन सी क्लास है? आठवीं के सारे बच्चे, तो छठी सातवीं आठवीं।
छठी सातवीं आठवीं।
देखिए स्कूल की गज, गजब की बात है हमें लगी, पहली से पांचवी तक के बच्चे एक रूम में और छठी से आठवीं तक के बच्चे एक रूम में, यानी कि यहाँ पर क्लासरूम जो है वो दो ही हमें नजर आए। ये गवर्नमेंट स्कूल की शिक्षा प्रणाली है। दावे किए जाते हैं कि सरकारी स्कूलों में शिक्षा व्यवस्था जो अच्छी हो गई है, इंग्लिश मीडियम हो गए हैं, ये हो गया है, वो वो हो गया है, लेकिन ज़मीनी हकीकत क्या है ये आप देख पा रहे हैं। अब हम इन बच्चों से भी जानने की कोशिश करेंगे। अच्छा बेटा, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम है रेशम खान।
रेशम खान। आप कहाँ से हैं?
मैं हूँ बाबूती की ढाणी से।
यही बीकेडी से हैं।
हाँ।
तो यहाँ से बॉर्डर कितना दूर पड़ता है?
यहाँ से लगभग दो किलोमीटर।
दो किलोमीटर है। आप कौन सी क्लास में पढ़ते हैं?
मैं एट क्लास में पढ़ता हूँ।
एट्थ में कितने बच्चे पढ़ते हैं आप?
एट में तीस बत्तीस।
तीस बत्तीस पढ़ते हैं, लेकिन अभी तो यहाँ आप नौ बच्चे ही नजर आ रहे हैं, दो भी छठी के, सातवीं के और आठवीं के, तीन क्लासों के नौ बच्चे, यानी कि तीन तीन एक।
हाँ। हाँ।
हम्म।
बाकी सब वहाँ जीमना है वहाँ खाने गए।
जीमना खाना गए हैं, जीमना।
हाँ।
अच्छा, आपका क्या नाम है?
मेरा नाम रजाक खान।
रजा खान। आप कहाँ से हैं?
बीकेडी से।
बीकेडी से हैं। आपका क्या नाम बेटा?
हुसैन खान।
आप कहाँ से हैं?
जामगढ़ से जामगढ़ से जामगढ़ से।
रामगढ़ से हैं? जामगढ़ से हैं। आप बिटिया इधर आओ, आगे आओ, आप में से दोनों में से एक जना कोई इधर आओ, इधर आओ।
इधर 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 बेटा, इधर यहाँ आओ, थोड़ा इधर आओ। अब हम बेटी से बात करेंगे। बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ, बहुत सारे नारे लगे होते हैं। कैसी पढ़ाई हो रही है बेटा?
अच्छी।
क्या नाम है आपका?
सायरा बानो।
सायरा बानो। तो आ, कितने, अब कौन सी क्लास चल रही है आपकी?
एट।
एट में आप पढ़ती है। पीरियड कौन सा चल रहा है?
दूसरा।
दूसरा पीरियड चल रहा है। फर्स्ट पीरियड किसका होता है? एक मिनट, इनको बताएं।
बस।
सर का नाम, सर का, सर का नाम आता है? क्या नाम है?
हाँ सर संतोष जी।
संतोष सर पढ़ाते हैं। क्या पढ़ाते हैं पहले पीरियड में?
इंग्लिश।
और सेकंड पीरियड कौन पढ़ाता है?
सर मोहन जी।
मोहन जी सर पढ़ाते हैं। और मैम क्या पढ़ाते हैं?
और पाँचवीं से पहली तक पढ़ाती।
पहली से पांचवी तक आपको नहीं पढ़ाते हैं। तो साइंस वाइंस आप पढ़ते हैं, विज्ञान पढ़ते हैं?
हाँ।
क्या कौन पढ़ाता है? दो ही सर हैं?
हाँ।
दो सर ही हैं, सब दो ही पढ़ाते हैं सर, सारे के सारे क्लासेस वो लेते हैं।
हाँ।
अच्छा, आ, क्या क्या पढ़ाते हैं आप लोगों को? हम्म? अच्छा बेटा बोल नहीं पा रहे, खेलते हैं आप?
हाँ।
क्या खेलते हैं, कौन कौन से खेल खेलते हैं?
हम सतोलिया खेलते हैं।
हाँ, क्या बनना है आपको पढ़ कर, बड़े होकर क्या बनना है?
टीचर।
टीचर बनना है। क्यों टीचर बनना है? टीचर है नहीं आपके स्कूलों में, आप लोगों के मैं हम बन जाएंगे फिर बच्चों को पढ़ाएंगे, है ना?
हाँ।
अच्छा अच्छा बेटा, आ, क्या यहाँ खाना वाना मिलता है स्कूलों में?
हाँ खाना मिलता है।
क्या मिलता है?
यहाँ पर दाल रोटी चावल
हम्म, हम्म, हाँ।
दूध खिचड़ी।
अच्छा, फ्रूट व्रूट आते हैं कभी?
फिर कभी कभी आते हैं सोमवार सोमवार।
सोम सोमवार को आते हैं। अच्छा, जनरल जीके वगैरह पढ़ाते हैं मैम?
हाँ जी के पढ़ाती है।
अच्छा, अपना जिला कौन सा है?
अपना जिला बाड़मेर।
कितनी विधानसभाएं बाड़मेर में?
विधानसभा उनतीस।
उनतीस विधानसभाएं। अच्छा, आपके अपने यहाँ के विधायक कौन है?
विधायक
एमएलए कौन है?
मेरा अमीन खान।
अमीन खान है। कलेक्टर साहब का नाम क्या है? नहीं पता।
नहीं नहीं।
अपने प्रधानमंत्री कौन है?
मोदी जी।
मोदी जी। और मुख्यमंत्री राजस्थान के?
अशोक गहलोत।
अशोक गहलोत। बहुत होशियार। राष्ट्रपति कौन है?
राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू।
वाह, देखो आप बच्चे बहुत ही टैलेंटेड हैं, होशियार हैं, हालांकि अच्छे बच्चे अच्छे पढ़ाई कर रहे हैं। मुझे बच्चों को लेकर, टीचर्स को लेकर क्रिटिसाइज नहीं करना है, लेकिन कहीं ना कहीं ये सवाल जरूर खड़ा होता है कि सरकार और हर प्रकार के जो दावे की जाते हैं शिक्षा के स्तर को लेकर के, वो दावे कहीं ना कहीं खोखले नजर आ रहे हैं। क्योंकि आप यकीन मानिए कि आठवीं तक के बच्चे 176 नामांकन, दो क्लासेज चल रही हैं, एक सौ छिहत्तर बच्चों को पढ़ाने के लिए सिर्फ यहाँ पर एक मैडम है जो पढ़ा रहे हैं। यहाँ जो शिक्षक हैं वो सेकंड पीरियड में ही कहीं खाना खाना चले जाते हैं। बच्चे जो हैं वो मैदान में खेलते नजर आ रहे हैं। आधे बच्चे आते हैं तो आधे आते नहीं हैं। सुधार करने की ज़रूरत है, लेकिन देखने वाली बड़ी बात होगी कि इस प्रकार की स्कूलों में शिक्षा में सुधार कब होगा।
जिस तरीके से दावे जो हैं सरकार के अधिकारियों के, वो सारे के सारे अगर ज़मीनी हकीकत पर जाकर देखें तो बड़ा ही दुख होता है कि इस प्रकार की शिक्षा प्रणाली आज हमारे ग्रामीण क्षेत्रों में, और ये गांव वो है जो भारत और पाकिस्तान का जो बॉर्डर है उसका ये आखिरी गांव है। कुछ और लोगों से भी हम लोग अलग वीडियो आपको दिखाएंगे, लेकिन इस प्रकार की जानकारी आप लोगों तक पहुंचानी जरूरी है कि असल में ग्रामीण क्षेत्रों में शिक्षा का स्तर कहां तक रह गया है। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।